अब देखिए आपके लिए बहुत ही सरल सवाल लेकर आए हैं और हम बिल्कुल बिल्कुल यकीन करते हैं कि आप लोग माध्यक यानी कि माध्यिका निकालना सीख गए हैं, इसीलिए बहुत ही सरल सवाल आपके लिए लाए हैं। कह रहा है दिए गए आवृत्ति वितरण के आंकड़ों के माध्यक या माध्यिका जो भी कहो 28.5 है, तो x और y के मान ज्ञात कीजिए, जबकि बारंबारताओं का योग 60 है। तो अब बहुत सरल तरीका आपको पता ही है, क्या करेंगे सबसे पहले वर्ग अंतराल, अंतराल और बारंबारता, बारंबारता, अगली कलम क्या होती है, संचय बारंबारता। बहुत ही सरल सवाल है, बारंबारता। अब देखिएगा, फिलहाल हमारी किसी बात से आप नाराज मत होना, क्योंकि मेरा सिर्फ एक उद्देश्य है कि अधिक से अधिक लोगों तक मेरा सवाल पहुंचे, यदि वास्तव में मैं अपनी जगह पे सही हूं तो। अब देखिएगा ध्यान से, जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास और पचास से साठ, ये हो गई हमारी यहाँ तक। ये हमने बस ये पड़ी है, इसको खड़ा कर दिया हमने खाली, और कुछ भी नहीं किया है। और सही बता रहे हैं, गणित लगाना कोई तोप नहीं है। और जो ये सवाल हम लगा रहे हैं ये बहुत बढ़िया सवाल है, सरल भी हैं और अधिक नंबर में भी आते हैं। और अच्छी बात पता क्या है, अगर कोई बच्चा बहुत कमज़ोर है तो वो भी इन सवालों को आराम से सीख जाता है। पाँच और x, पाँच x, फिर बीस पंद्रह, बीस पंद्रह, फिर बाई और पाँच। अब आप एक्स वाई जेड देखकर अपना साहस मत खो देना, बहुत सरल सवाल है। नियम वही लगेगा, क्या सबसे पहले पहली गिनती लिख लेते हैं, फिर इस वाली गिनती को उतार लेते हैं और ये वाली संख्या हम जोड़ देते हैं। नहीं जुड़ेगा कोई बात नहीं। अब इन दोनों संख्या, ये संख्या एक ही होती है क्योंकि एक्स वाई जेड जुड़ता नहीं है। अब इन दोनों संख्याओं को ऐसे लिख देते हैं, ऊपर वाली नीचे उतारेंगे और ये वाली संख्या प्लस में जोड़ देते हैं, तो कितना आ जाएगा, बीस और पाँच पच्चीस, ये तो जुड़ेगा और प्लस में x है। अब ये वाली संख्या यहाँ उतार देते हैं, पच्चीस प्लस एक्स और प्लस में ये वाली संख्या यानी कि पड़ोस वाली पंद्रह जो है जोड़ देते हैं, तो पच्चीस और पंद्रह चालीस हो गया, ये तो जुड़ेगा ना, x नहीं जुड़ेगा। अब ये संख्या यहाँ पे लिख देते हैं अगली लाइन में चालीस प्लस एक्स और ये वाली संख्या जोड़ देते हैं प्लस बाई, ये नहीं जुड़ेगा तो ऐसा लिखा रहने दो। अब ये वाली संख्या नीचे उतार लेते हैं, चालीस प्लस एक्स प्लस बाई और ये वाली संख्या प्लस में लिख देते हैं पाँच, तो चालीस और पाँच कितना हो गया पैंतालीस प्लस एक्स प्लस बाई। ये कोई कठिन तो नहीं है क्योंकि गिनतियों में गिनती जोड़ सकते हैं और वो चीज़ नहीं जोड़ सकते हैं। ये देखिए हर सवाल में हमने इसमें एक गलती कर दी कि पहले ही वो लाइन खींच दी, कोई दिक्कत नहीं, ये यहाँ तक है, ये नहीं है। ओके, अब बस अब कह रहा है कि बारंबारताओं का योग 60 है, तो यहाँ पर 60 बारंबारताओं का योग दिया हुआ है, यानी कि सिग्मा एफ लिख सकते हैं। हाँ, और 60 का यूज कहीं आएगा तो देखा जाएगा। ये कितना है, 60 है, और ये इसमें आएगा आगे। अब देखिएगा, और इसको हम एन से भी तो लिखते हैं, ये भी ध्यान रखो। हाँ, अब आपने देखा है कि दिया है, दिया है, दिया है, क्या दिया हुआ है कि माध्यिका जो है वो 28.5 दी हुई है, 28.5 दी हुई है। तो हमेशा ध्यान रखो जो माध्यिका है वो किस वर्ग अंतराल में आएगा वो इस संख्या को बताता है। देखो 10 के बीच, दस, जीरो से दस के बीच में 28.5 नहीं आएगा, बीस के, दस के बीस के बीच नहीं आएगा, 20 से 30 के बीच में 28.5 आएगा, इसमें आएगा। तो ये वर्ग अंतराल हो गया हमारा, ठीक है। ये बारंबारता हो जाएगी, इसके पहले वाली संख्या ये जो है ये, ये हमारी सी हो जाएगी, इतना तो मालूम ही हो गया। बाकी ये तो 10 हो जाएगा। तो फिर देखो ध्यान से, तो दिया है, इसलिए इसलिए 28.5 माध्यिका का वर्ग अंतराल वर्ग अंतराल कितना होगा? 20 से 30 होगा, 20 से 30 होगा, क्यों है, ठीक है। तो जब इतना हो गया तो माध्यक वर्ग कितना हो गया या माध्यिका वर्ग, यहाँ पे चूंकि लगाओ, ये चूंकि, इसलिए माध्यिका वर्ग 20 से 30 है। तो अब एल हमारा निम्न सीमा 20, एच हमारी 30 से 20 घटा दो तो 10, एफ हमारा 20 और सी हमारा 5 प्लस एस सॉरी एक्स। अब ठीक है, हल करना चालू करते हैं। तो सूत्र लगा दो, माध्यिका बराबर L plus N upon two minus C अपान में एफ गुणा में एच। माध्यिका हमारी कितनी है? 28.5 बराबर एल हमारा कितना है? एल हमारा 20 है, प्लस एन अपान टू साठ बटे दो माइनस सी, सी हमारा है पाँच प्लस एक्स बटे में बीस, एफ हमारा बीस है और गुणा में एच हमारा दस है। ये हमने मान रख दिया है। इनमें देखो ये अट्ठाईस दशमलव पाँच माध्यिका है जो कि यहाँ लिखी हुई है, एल हमारा बीस है तो यहाँ लिख दिया, एन हमारा साठ है, ये देखिए ये एन साठ है तो साठ बटे दो लिख दिया, माइनस का ये पूरा कोष्टक माइनस हो जाएगा। अगर एक में माइनस लगाया तो एक प्लस का हो जाएगा, एक माइनस का हो जाएगा, जो कि हमारा सवाल गलत हो जाएगा। इसीलिए अब गुणे में एच हमारा घटाने पर दस आया तो ये दस लिखा और एफ हमारा बीस आया। अब देखिए ये दस का एक आया, ठीक है, ओके, और दो इक्कन दो और बीस का आधा साठ, तो साठ का आधा तीस होता है, तो यहाँ दो बचा है। अब दो बचने दे, अभी ऐसे लिखा रहने दो। हम्म हम्म अभी देखते हैं और कि अट्ठाईस दशमलव पाँच बराबर बीस ऐसे ही लिखा रहने दो, प्लस तीस, इस माइनस के अंदर गुणा करो, माइनस का पाँच माइनस का x और बटे में दो। हम भी बेवकूफ़ इंसान हैं, क्यों इसका पंचांतर कर लेते, यानी इसको इधर भेज देते, लेकिन चलो कोई बात नहीं, जब खिताब लगी गया बेवकूफ़ी का तो बात ही ख़त्म हो गई। अब ये बीस को इधर ले आते हैं तो अट्ठाईस दशमलव पाँच माइनस का ये प्लस का इधर आएगा माइनस का बीस बराबर तीस में से पाँच गए तो पच्चीस माइनस का x बटे में दो, इतना आ गया। और ये क्या करना है, घटाना है, तो कितना आ जाएगा आठ दशमलव पाँच, बीस गए वो साढ़े अट्ठाईस हो गया, और ये दो आएगा गुणे में तो गुणा में दो बराबर पच्चीस माइनस एक्स। अब ये देखो ध्यान से एक लाइन और बढ़ा लेते हैं, आठ दशमलव सॉरी ये आठ दूनी सोलह सत्रह, ये सत्रह हो जाएगा, सत्रह बराबर पच्चीस माइनस एक्स। और अब ये x इधर आएगा, ये माइनस का x इधर आएगा तो प्लस का x हो जाएगा, और यहाँ पच्चीस पहले से ही है, ये सत्रह इधर आएगा तो माइनस का सत्रह हो जाएगा, और जब घटाएंगे तो x बराबर सत्रह से पच्चीस आएगा तो आठ हो जाएगा। ये हमारा x का मान आ गया, और इसको ऐसे छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी x का मान आया है और y का मान निकालना है। दिया है, दिया है बारंबारताओं का योग बराबर 60, और रियल में योग आया कितना है, ये पैंतालीस प्लस एक्स प्लस वाई, वही लिख देते हैं, पैंतालीस प्लस एक्स प्लस बाई बराबर में कितना है 60। दो x का मान रखने पर तो 45 प्लस x का मान आया है 8, ये 8 हो गया, प्लस बाई बराबर 60, इनको जोड़ेंगे तो आठ पाँच तेरह यानी कि तिरपन हो गया, प्लस बाई बराबर 60, तो बाई बराबर 60, तिरपन इधर आएगा माइनस का, तो बाई बराबर त्रे साठ से तिरपन गए सात। तो आ गया सवाल। अतः x बराबर तो हमारा हो गया है आठ और y बराबर हो गया है हमारा सात। तो कैसा लगा सवाल? अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट करें। फिर मिलते हैं अगले।